सो हेलो एवरीवन, सो मेरा नाम है गौरव। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप सर्वे हार्ट का फॉर्म आप कैसे बना सकते हो। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खासकर जो बिगिनर्स हैं उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप बिगिनर्स हो तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, क्योंकि आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से आप सब्सक्राइब कर लो, ताकि आपको ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि किस तरीके से आप सर्वे हार्ट का फॉर्म आप बना सकते हो, ठीक है। तो इसके लिए मुझे जाना होगा अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और हम आपको बताते हैं स्टेप बाय स्टेप कि आप सर्वे हार्ट का फॉर्म आप कैसे बना सकते हो।
सो सर्वे हार्ट का फॉर्म बनाने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, आपको अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है और प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है सर्वे हार्ट। क्या सर्च करना है? सर्वे हार्ट। जैसे आप सर्वे हार्ट सर्च करोगे तो आपको क्या करना है, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। ये ऑलरेडी मेरे फ़ोन में ये इंस्टॉल है, इसीलिए यहाँ पे ओपन का डायरेक्ट ऑप्शन दिखा रहा है, तो हम इसको ओपन कर लेते हैं। जैसे आप ओपन करोगे तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने ईमेल आईडी से आपको सर्वे हार्ट को साइन इन करना है, ठीक है। तो हम इसको साइन इन कर लेते हैं पहले। तो यहाँ पे आपका जितना भी ईमेल आईडी आपके फ़ोन में होगा यहाँ पे सारा शो होगा, ठीक है। आपको जिससे भी आपको साइन इन करना है आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे मैंने इस पर क्लिक किया। जैसे आप साइन इन करोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। पूरा ब्लैंक रहेगा, यहाँ पे आपको लिखा हुआ शो हो रहा है नो फॉर्म अवेलेबल, ठीक है। अब हमें फॉर्म बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, नीचे में देखो आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा प्लस का, राइट, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप प्लस पे क्लिक करोगे आपको दो ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। देखो यहाँ एक लिखा हुआ यहाँ पे फॉर्म्स, क्रिएट न्यू फॉर्म, और दूसरे में लिखा हुआ है क्यूज, राइट। तो हमें क्लिक करना है फॉर्म वाले ऑप्शन पे, ठीक है। जैसे आप फॉर्म पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे फॉर्म का टेम्पलेट्स मिल जाएगा, ठीक है। आपको जो भी पसंद आएगा आप उस फॉर्म को आप सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अगर आप मेरी सलाह मानो तो आपको क्या करना है, सबसे पहला वाला जो आपको टेम्पलेट्स दिख रहा है ना, आपको उसको ही सेलेक्ट करना है, ठीक है, उसको ही ओपन करना है। तो हम इसको कर लेते हैं ओपन। जैसे ही आप फर्स्ट वाले टेम्पलेट को ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, जिसमें आपको ऊपर में टाइटल दिख रहा होगा, राइट। तो आपको यहाँ पे इस फॉर्म का टाइटल दे देना है। तो मैं यहाँ पे एक टाइटल दे देता हूँ, आप भी इसी सेम टाइटल का आप इस्तेमाल कर सकते हो अपने फॉर्म को बनाने के लिए। Let's work with Gaurav Kumar, ठीक है। आप यहाँ पे अपना नाम दे देना Gaurav Kumar की जगह पे। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है डिस्क्रिप्शन, तो हमें यहाँ पे एक अच्छा सा डिस्क्रिप्शन डालना है, ठीक है। तो मैंने ऑलरेडी एक अच्छा सा डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है, तो मैं इसको ही कॉपी भी कर लेता हूँ। मैंने यहाँ से इसको कॉपी कर लिया और यहाँ पे मैं कर देता हूँ पेस्ट। आप चाहो तो इसी सेम डिस्क्रिप्शन का आप इस्तेमाल अपने फॉर्म बनाने के लिए भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद देखो नीचे में बहुत सारा क्वेश्चन दिया हुआ है, लगभग सात क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। आप चाहो तो इसी फॉर्म को आप एडिट कर सकते हो, या फिर आप क्या कर सकते हो, ये सारे फॉर्म को डिलीट करके आप अपने अकॉर्डिंग आप नया क्वेश्चन को आप सेट कर सकते हो, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, पहले ये सारे क्वेश्चन को ना हम डिलीट कर लेते हैं, ठीक है, और आपको हम नए तरीके से हम आपको बना के बताते हैं, वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। तो हम सारे क्वेश्चन को हम पहले डिलीट कर लेते हैं। डिलीट कैसे होगा, देखो नीचे में डिलीट का एक आइकन सब में बना हुआ है, हर एक क्वेश्चन में डिलीट का आइकन बना हुआ है, ठीक है। आपको सबको डिलीट कर देना है, ठीक है। तो मैंने सारे क्वेश्चन को डिलीट कर दिया। अब हम क्या करेंगे, अपने अकॉर्डिंग क्वेश्चन को सेट करेंगे जो हम चाहते हैं, ठीक है। उसके लिए हमें क्या करना होगा, नीचे में आपको देखो प्लस का साइन दिख रहा होगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन खुल के आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी आपको ऑप्शन दिख रहे हैं, short answer, long answer, email, number, file upload, multiple choice, तो यहाँ पे जो आपको ऑप्शन को चूज करना है ना, वो अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चूज करना है कि आपको क्वेश्चन किस टाइप का रखना है।
ठीक है। तो जैसे देखो सबसे पहले जो मेरा क्वेश्चन रहेगा वो रहेगा नेम का। तो नेम के लिए क्या चाहिए, इसका शॉर्ट आंसर ही बेस्ट रहेगा, राइट। तो हम क्या करेंगे, शॉर्ट आंसर पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे पूछ रहा क्वेश्चन, तो हम यहाँ पे टेक्स्ट करेंगे नेम, नेम पे हमने टेक्स्ट किया और यहाँ पे हम रिक्वायर्ड को कर देंगे ऑन। तो ये हमारा हो गया पहला क्वेश्चन रेडी, ठीक है। उसी तरीके से दूसरे क्वेश्चन को रेडी करने के लिए क्या करना है, अगेन हमें प्लस, प्लस वाले साइन पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद हमें जो दूसरा क्वेश्चन जो चाहिए वो चाहिए हमें जेंडर का। तो इसके लिए देखो आप दो चीज़ें कर सकते हो, या तो आप शॉर्ट आंसर को भी आप चूज़ कर सकते हो या फिर आप मल्टीपल चॉइस को भी आप चूज़ कर सकते हो, ठीक है। मान लेते हैं मल्टीपल चॉइस को हम ऑप्शन को चूज़ कर लेते हैं। चूज़ किया, यहाँ पे पूछ रहा क्वेश्चन, तो क्वेश्चन में हम लिख देते हैं जेंडर। अब यहाँ पे ऐड ऑप्शन का एक आ रहा है यहाँ पे, राइट। यहाँ पे ऐड ऑप्शन पे आप क्लिक करो, यहाँ पे लिख दो पहले मेल, ठीक है, मेल। उसके बाद दूसरे फिर ऐड ऑप्शन पे क्लिक करो, आप यहाँ पे लिख दो फीमेल, ठीक है, हमने कर दिया यहाँ पे फीमेल, ओके। और यहाँ पे हम रिक्वायर्ड कर देंगे, क्लियर है। अब ये दूसरा क्वेश्चन भी बन के रेडी हो चुका है, राइट। अब हमें चाहिए तीसरा क्वेश्चन, तो तीसरे क्वेश्चन के लिए अगेन हम प्लस वाले साइन पे क्लिक करेंगे, ठीक है, और हम चूज़ कर लेते हैं शॉर्ट आंसर और यहाँ पे हम लिख देते हैं डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, रिक्वायर्ड को कर दिया हमने ऑन। तो हम क्या करते हैं, जल्दी जल्दी सारे क्वेश्चन को हम सेट कर लेते हैं, ठीक है। तो हम फिर फिर हम प्लस वाले साइन पे जाते हैं, शॉर्ट आंसर पे क्लिक किया, यहाँ पे हम लिख देते हैं mobile number, mobile number required को कर दिया हमने ऑन। ये हमारा हो गया चौथा क्वेश्चन रेडी। पांचवा क्वेश्चन को रेडी कर लेते हैं, यहाँ पे हम लिख देते हैं स्टेट एंड सिटी, रिक्वायर्ड को हमने कर दिया ऑन। ये हमारा पांचवा क्वेश्चन रेडी हो गया, ठीक है। उसके बाद हम अगेन प्लस पे हम क्लिक करेंगे, शॉर्ट आंसर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे करंट प्रोफेशन, ठीक है। ये हमारा छठा क्वेश्चन रेडी हो चुका है। अब हम सातवां क्वेश्चन में क्या करेंगे, इंस्टाग्राम आईडी, इंस्टाग्राम आईडी, इसको भी हमने ऑन कर दिया, ठीक है। एंड लास्ट एक और क्वेश्चन हम टेक्स्ट करेंगे यहाँ पे, that why you want to start online earning, हमने यहाँ पे रिक्वायर्ड को कर दिया ऑन, ठीक है। तो हमने यहाँ पे देखो लगभग आठ क्वेश्चन मैंने डाला है, आप भी इस आठ क्वेश्चन का आप इस्तेमाल कर सकते हो अपने फॉर्म को बनाने के लिए, ठीक है। आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो या फिर आप अपने डायरी में नोट कर लो कि मैंने कौन कौन से क्वेश्चन लिखे हैं, ठीक है। और ये जो भी मैंने क्वेश्चन लिखे हैं ना, ये बेस्ट क्वेश्चन होता है, ठीक है, फॉर्म में डालने के लिए, ठीक है। इसके अलावा आप ज़्यादा मत करना, ज़्यादा करोगे तो बढ़िया नहीं दिखेगा आपका फॉर्म। इतना इनफ होता है, सात आठ क्वेश्चन इनफ होता है, ठीक है, फॉर्म के लिए, ओके। तो मैंने सारे क्वेश्चन को सेट कर लिया है और ये हमारा फॉर्म बन के रेडी हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि देखो यहाँ किसी भी क्वेश्चन पे आप क्लिक करके आप ऊपर नीचे कर सकते हो, देख रहे हो, आप कहीं पे भी किसी को भी आप रख के सेट कर सकते हो। अगर आपका क्वेश्चन ऊपर नीचे हो जाए तो आप इस तरीके से क्या कर सकते हो, सेट कर सकते हो अपने क्वेश्चन को, ठीक है। फिलहाल हम अभी ऐसे ही रहने देते हैं, ठीक है। सो अब देखो नीचे में आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा सेटिंग्स का, ठीक है। आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे आपको सबसे पहले एक ऑप्शन दिख रहा होगा चेंज थीम का, ठीक है। तो आप यहाँ से थीम को चेंज कर सकते हो अपने फॉर्म का और अपने फॉर्म को एक बेटर लुक दे सकते हो, ठीक है। तो हम क्लिक करते हैं चेंज थीम पे। जैसे आप चेंज थीम पे क्लिक करोगे आपके सामने बहुत सारा थीम आएगा। आप किसी भी थीम को आप सेलेक्ट कर सकते हो अपने फॉर्म को बेटर बनाने के लिए, बेटर लुक देने के लिए। मेरे को जो पर्सनली जो थीम अच्छा लगता है वो लगता है ये वाला, जो आपको मोबाइल नेम से जो थीम दिख रहा है ना, ये थीम मेरे को बहुत अच्छा लगता है, तो हम इसको ही सेलेक्ट कर लेते हैं।
जैसे आप इसको सेलेक्ट करोगे तो आप यहाँ पे देखो कि पूरा जो फॉर्म का जो थीम था वो चेंज हो चुका है और ये फॉर्म कितना यूनिक लग रहा है और ये बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल भी लग रहा है, राइट। तो आप भी इसी थीम का आप इस्तेमाल कर सकते हो या फिर आप चाहे तो अपने अकॉर्डिंग आप चेंज भी कर सकते हो, ये आपकी चॉइस है, ठीक है। अब देखो नीचे में आपको एक ऑप्शन दिख रहा है स्टार्ट सर्वे का, राइट। तो इस जगह पे स्टार्ट सर्वे की जगह पे ना आप कुछ और भी चीज़ें आप टेक्स्ट कर सकते हो चाहो तो। मैं आपको बताता हूँ कैसे। इसके लिए आपको क्या करना है, अगेन चले जाना है आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे, और सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाने के बाद आपको यहाँ पे एक चीज़ लिखा हुआ दिख रहा होगा वेलकम पेज, और उसके नीचे लिखा हुआ है स्टार्ट बटन, और उसके नीचे लिखा हुआ है स्टार्ट सर्वे। तो हम क्या करेंगे, इसको कर देंगे एडिट, और यहाँ पे हम टेक्स्ट करेंगे क्लिक एंड फिल डिटेल्स। हमने ये टेक्स्ट कर दिया। अब क्या होगा, जहाँ पे स्टार्ट सर्वे लिखा हुआ था अब उसके जगह पे क्या लिखा हुआ आएगा, क्लिक एंड फिल डिटेल्स। मैं दिखाता हूँ आपको। इसके लिए हमें जाना होगा प्रीव्यू वाले ऑप्शन पे। तो जैसे ही हमने प्रीव्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक किया तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो स्टार्ट सर्वे लिखा हुआ था उसके जगह पे क्या लिखा हुआ है, क्लिक एंड फिल डिटेल्स, ठीक है। तो आप भी चाहो तो आप इसको चेंज कर सकते हो या फिर आप चाहो तो स्टार्ट सर्वे ही आप रहने दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ये आपकी चॉइस है, ठीक है। अब देखो आपको क्या करना है, सेटिंग के बगल में आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा सबमिट का, ठीक है। आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो ये जो आपका फॉर्म का जो लिंक है वो बन के रेडी हो जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है कॉपी लिंक, ठीक है। तो आप यहाँ से इस लिंक को कॉपी करके आप कहीं भी शेयर कर सकते हो या फिर आप इंस्टाग्राम के आप बायो में लगा सकते हो, ठीक है। अब हम बैक आ जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो जैसे आप बैक आओगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख रहा है शेयर का, तो आप यहाँ से शेयर करके आप लिंक को कॉपी करके, ठीक है, आप कहीं भी आप इसको लगा सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दूसरा ऑप्शन दिख रहा है व्यू रिस्पॉन्स, ठीक है। तो ये रिस्पॉन्स का मतलब ये है कि जितने भी लोग आपका फॉर्म फिल करेंगे आपका यहाँ पे नंबर काउंट होगा कि कितने लोगों ने फॉर्म को फिल किया है, ठीक है। अब यहाँ पे जीरो दिखा रहा है क्योंकि अब ये नया फॉर्म है, ठीक है। उसके नीचे लिखा हुआ है एडिट फॉर्म, ठीक है। एडिट फॉर्म का मतलब ये है कि आप यहाँ से ना अपने फॉर्म को एडिट कर सकते हो। हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं। अगर आप चाहो तो आप अपना डिस्क्रिप्शन चेंज कर सकते हो, ठीक है, क्वेश्चन को चेंज कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से एडिट करके आप कुछ भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। फिर से हम बैक चले आते हैं। उसके बाद देखो नीचे में लिखा हुआ है एड फेवरेट के नीचे में एक लिखा हुआ है व्यू फॉर्म, तो आप इस पर क्लिक करके आप अपने फॉर्म को देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद एक ऑप्शन है डुप्लीकेट फॉर्म का, तो आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप इसी फॉर्म का एक डुप्लीकेट फॉर्म बना सकते हो। और सबसे नीचे एक ऑप्शन दिख रहा है आपको डिलीट फॉर्म, तो आप इस पर क्लिक करके आप इस फॉर्म को डिलीट भी कर सकते हो।
तो आप सीख चुके होंगे कि आप खुद से सर्वे हार्ट का फॉर्म आप कैसे बना सकते हो, राइट। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो मेरे को कमेंट में जरूर बताना और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और शेयर कर दो इस वीडियो को अपने टीम मेंबर्स के साथ, ताकि वो लोग भी सीख सकें कि वो लोग भी अपना सर्वे हार्ट का फॉर्म खुद से कैसे बना सकते हैं, राइट। सो इसके अलावा अगर आपके माइंड में कोई डाउट या क्वेश्चन है या फिर आपको किसी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। मैंने डिस्क्रिप्शन में मैंने इंस्टाग्राम का लिंक दिया हुआ है, आप मेरे को मैसेज जरूर कर सकते हो, मैं आपके मैसेज का डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा, ठीक है। सो आपने ये तो सीख लिया कि आप सर्वे हार्ट का फॉर्म कैसे बना सकते हो। अगर आप ये चीज सीखना चाहते हो कि आप व्हाट्सअप नंबर का लिंक आप कैसे बना सकते हो और साथ ही साथ आप व्हाट्सअप स्टेटस को कैसे डाउनलोड कर सकते हो, तो यहाँ पे आपको दोनों वीडियो दिख रही होगी। इस वीडियो को आप जरूर देखना, आपको बहुत अच्छी नॉलेज मिलेगी, ठीक है। सो हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the time, wish you good health and forever success.